Hello, welcome to Pratham IAS। तो इस पार्टिकुलर वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि Bluebugging होता क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ही बर्निंग इशू है और आप सभी लोगों को ये जानना जरूरी है कि एक्चुअली Bluebugging होता है, क्योंकि आप सभी लोगों ने हाल ही में बहुत ज़्यादा मात्रा में कोई भी ऐसा घर नहीं होगा जिसमें पाँच से दस मोबाइल फ़ोन ना हो और कोई भी इंसान ऐसा ना हो, बच्चे से लेकर के बूढ़े तक, जो मोबाइल फ़ोन नहीं चलाता हो। लेकिन सावधान हो जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाले हैं। तो जानते हैं एक्चुअली ये Bluebugging क्या होता है, बट अगर आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम दिन ब दिन आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट जो कि UPSC, Bpsc या किसी भी इंपॉर्टेंट एग्जाम से रिलेटेड है उसकी डिटेल्स में जानकारी लेकर के आएंगे और इवन आपके जनरल लाइफ से आसान से आसान भाषाओं में कोशिश करेंगे समझाने की। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये Bluebugging होता क्या है और Bluesnarfing इससे किस तरीके से डिफरेंट है। तो मैं आपको यहाँ पे एक आर्टिकल दिखाना चाहता हूँ। देखिए, स्मार्ट डिवाइस में प्रयोग करते हैं ब्लूटूथ तो सतर्क रहिए, Bluejacking, Bluebugging और Bluesnarfing से खतरा बढ़ जाता है। मैं बिल्कुल सिंपल शब्दों में आपको पहले बताता हूँ। देखिए, Bluejacking, Bluebugging और Bluesnarfing, मैं इसमें एक ऑर्डर पहले आपको बोलता हूँ। पहले ऑर्डर बता रहा हूँ कि आपको Bluejacking, Bluesnarfing और Bluebugging ये एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। इसमें मैं सिंपल बता रहा हूँ कि Bluejacking क्या होता है कि जब आप अपने तीनों में तो सबसे पहले कॉमन चीज़ ये है कि आपकी ब्लूटूथ सर्चेबल मोड में होनी चाहिए, ऑन तो होना ही चाहिए बल्कि डिस्कवरेबल मोड में होना चाहिए। पहला एक कंडीशन ये है, तब आपको you know hack करेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ कि Bluejacking में क्या होगा। Bluejacking में होगा कि आपको केवल जो है ना, जो hacker है, मान लो हम विक्टिम है, हमारे हमारे डेटा को चोरी किया जा रहा है, तो हंड्रेड मीटर के एरिया में अगर हम अपना मोबाइल, अगर मान लीजिए हम अपना मोबाइल डिस्कवरेबल मोड में छोड़ दिए, तो hacker क्या करेगा, हमें हमारे मोबाइल में मैसेज भेजना स्टार्ट कर देगा, मैसेज भेजना स्टार्ट कर सकता है किसमें, Bluejacking में। लेकिन वही अगर आप Bluesnarfing की बात करोगे तो Bluesnarfing में क्या होता है कि वो आपके डेटा को, जैसे आप फ़ोन पे बात कर रहे हैं या आप किसी को मैसेज भेज रहे हैं या आप किसी थर्ड पार्टी से you know TV देख रहे हैं, वो सारी डेटा जो है ना वो कलेक्ट कर सकता है। कौन, hacker. और ये जो Blue बगिंग है इसमें क्या होगा कि वो देख तो सकता भी है, साथ ही साथ वो किसी थर्ड पार्टी को भेज भी सकता है। So if we reordered bluejacking, bluesnarfing and bluebugging, तो वल्नरेबिलिटी जो है ना धीरे धीरे बढ़ रही है। मतलब सबसे कम वल्नरेबिलिटी आपको Bluejacking में मिलेगा, ये उतनी खतरा नहीं है यहाँ पे, क्योंकि केवल मैसेज भेज रहा है तो आप यहाँ पे आराम से पता कर सकते हो। वही अगर आप Bluesnarfing की बात करोगे या Bluebugging की बात करोगे तो Bluesnarfing is less, less dangerous than the Bluebugging, क्योंकि Bluebugging में क्या होता है कि आपको एक मालवेयर आपके मोबाइल में इंस्टॉल कर दिया जाएगा और उससे वो फिर थर्ड पार्टी को डेटा ट्रांसफर भी करती है। तो इसी पार्टिकुलर डिस्कशन को हम यहाँ पे ब्लू you know bugging की बात कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसा आप लिख रहे हैं, साइबर security एक्सपर्ट्स ने चिंता जताया है कि भाई Bluebugging की कंसर्न जो बढ़ रही, क्योंकि आप आजकल देखो ना दुनिया में सारी चीज़ें जो है ना ब्लूटूथ से जुड़ गई है, सारी की सारी चीज़ें। आप दौड़ने जाओ तो आपकी डिवाइस ब्लूटूथ से कनेक्ट होगी, आप टॉयलेट में जाओ तो पैसे भेजना है किसी को, जैसे आपने पीओएस देखा होगा, तो पीओएस भी आजकल बिना चिप वाली जो आती है, चिप वाली, वो आप क्या करो केवल टच करने से। तो, तो ये सारा जगह जो है ना, और, और सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है कि जितनी वियरेबल डिवाइस है ना कि आपकी मोबाइल ब्लूटूथ से कनेक्ट होनी चाहिए, तब जा कर के आपका हार्ट बीट, हार्ट चेक, आजकल बहुत स्मार्ट वाई you know device सब आ गया ना, तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो जाती है और हम हमें अपने डाटा से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। तो Bluebugging के बारे में जैसे मैंने आपको बता दिया, लेकिन मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट्स जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए हाई hacker का मोबाइल है, यहाँ पे विक्टिम है और आपके डिस्कवरेबल मोड में आपने यहाँ पे ब्लूटूथ को ऑन कर रखा है, तो आपको Bluebugging अटैक कर सकते हैं। It is the form of hacking that lets attacker access a device, mobile phone चाहे हो कंप्यूटर हो, through the discoverable Bluetooth mode connection. और मैं आपको बता दूं कि दुनिया की सबसे अच्छी फ़ोन जो आईफोन एप्पल मानी जाती है ना, उसमें भी ये खतरा है। ऐसा नहीं है कि केवल एंड्रॉयड के लिए है, it is for all the you know mobile system. And once a device और a phone is blue plugged, a hacker can issue to the call, read and send message and even steal and modify the contact. और आपके डाटा को चुरा करके आपके कॉन्टैक्ट को भी बदल देगा। अब जैसे देखिए यहाँ पे the device Bluetooth must be in discoverable mode, I have already told you, which is, और, और ये जो डिस्कवरेबल मोड है ना, आजकल यूजुअली क्या होता है आपको ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग में ज़्यादा होता है मोस्ट ऑफ द डिवाइस में, ठीक है। The hacker then tries to pair with the device via Bluetooth once a connection is establish. जैसे ही आपकी मोबाइल जुड़ गई, hacker क्या करता है, एक ब्रूट फोर्स जो है ना अटैक करता है टू बाईपास द ऑथेंटिकेशन। और जैसे ही मान लीजिए जो वल्नरेबल डिवाइस होते हैं वो कनेक्ट हो जाते हैं, कोई कॉम्प्रोमाइज हो जाता है डिवाइस, क्योंकि there are various device which are is you know hackers surrounding, then जैसे वो ब्रूट फोर्स भेजता है, जो सबसे कम you know आप बोल सकते हैं पढ़े लिखे ज़्यादा ना हो बेचारे, उनके डिवाइस में उतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी की जानकारी ना हो, तो वो क्या होता है आपको कि वो डिवाइस ट्रैक हो जाएंगी और फिर उनसे क्या किया जाएगा, आपको जितनी भी डेटा होगी सारा चोरी कर लेगी। और आजकल लोग मोबाइल में जो you know money wallets होते हैं, जैसे आपको यूपीआई हो गया, फ़ोन पे, ये सारी चीज़ें लोग रखते हैं हमेशा, ज़्यादातर चीज़ें जो फ़ोटो है चाहे उनकी privacy से रिलेटेड हो, और ये सारी चीज़ें जो है ना कहीं ना कहीं आपकी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। तो आपको यहाँ पे सचेत होने की ज़रूरत है। तो सर इससे बच कैसे सकते हैं? तो देखिए बचने का तो एक पहला सिंपल तरीका है, please switch off your Bluetooth and try to make sure that कि आपकी जो मोबाइल डिवाइस है ना उसमें एटलीस्ट जो है ना अपडेटेड फॉर्म में हो, आपके पास एक अच्छी antivirus हो। देखिए मैं इस चीज़ों को लेकर के कंसर्न रहता हूँ हमेशा। जैसे आप देखो कि if you are using the Jio, तो आजकल आपको पर मंथली जो है ना चार्जेज लेने ही पड़ेंगे, और जब आप यूज करते हो ना पर मंथली चार्जेज, तो जियो की एक antivirus आती है नॉर्ड करके, तो आप वहाँ से भी इस चीज़ों को ले सकते हो। कोशिश कीजिए कि आप जो है ना पब्लिक प्लेसेस पे कम से कम you know wifi use करो, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है ना आपको कहीं ना कहीं पब्लिक प्लेस से ही रिलेटेड होती है। तो उम्मीद करते हैं आपको सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to press the bell icon, घंटा का बटन दबाना ना भूलिए, प्लीज़ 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 घंटा का बटन दबा लीजिए ताकि आपको हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, thank you so much, please subscribe my channel.